Hello dear students, आज हमारा एट्थ लेक्चर है। एट्थ लेक्चर के अंदर हम क्या देखेंगे, मोड के बारे में जानेंगे। सेवन्थ में भी, सेवन्थ लेक्चर में हमने मोड के बारे में डिस्कस किया था, पर जो सिंपल उसकी फार्मूला होती है, नॉर्मल फार्मूला होती है, उसके ऊपर डिस्कस किया था। आज हम एम्पेरिकल फार्मूला के ऊपर वर्क करेंगे। तो एम्पेरिकल फार्मूला क्या होती है, आपको मैंने कल तो एक्सप्लेन कर ही दिया था, प्रीवियस लेक्चर में एक्सप्लेन कर ही दिया था। फिर भी एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं।
एम्पिरिकल फार्मूला क्या होती है?
जब हमको मोड निकालना है तो हमको किसकी हेल्प से निकालना है, मीडियन और मीन की हेल्प से मोड निकालना है, डायरेक्ट मोड नहीं निकाल पाएंगे। और इसकी कंडीशंस क्या होती है, मैंने आपको कल आपको बताई थी, प्रीवियस लेक्चर में बताई थी आपको, जैसे कि each observation appear just once in raw data. अभी रॉ डेटा के अंदर जो जब हमको एक्सआई दिया हुआ है तो जो एक्सआई के अंदर मोड क्या होता है, जो बार बार रिपीट हो रही है ऑब्जर्वेशन। अभी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन कोई रिपीट ही नहीं हो रही है, सब ऑब्जर्वेशन एक एक बार ही दी हुई है, तो हम किसको मोड बनाएंगे, तो उस, उस टाइम पे हमको क्या यूज़ करना है, ये वाली फॉर्मूला अप्लाई करनी है। जब फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जो मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी है वो रिपीट हो रही है, यानी दो अलग अलग टर्म्स को मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी दी हुई है, तो हम किसको बनाएंगे, उसके लिए भी हमको ये, उसका सॉल्यूशन भी यही है कि हमको ये वाली फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। जब क्लास दिया हुआ है तो क्लासिकल में जो क्लास वाला मेथड है उसके अंदर जो क्लास लेंथ है वो अनइक्वल है, तब हम कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, उस वक्त भी हम यही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। The frequency distribution is mix distribution, जो फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन दिया है वो मिक्स में है, जैसे क्लास एंड डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी, यानी एक्सआई, एक्सआई के साथ आपको क्लास भी दे दिया है, यानी आधी टर्म्स आपकी एक्सआई की दी है, आधी टर्म्स आपको क्लास में दी है, तब भी आपको यही फॉर्मूला अप्लाई करनी है। जब left and right handed curves वो क्या है, ओपन है, यानी आपको पता ही नहीं है, मोर देन लेस देन का डेटा दिया हुआ है, या तो जो हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी है वो आपकी ऊपर सबसे फर्स्ट हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी आ रही है और सबसे लोएस्ट हाईएस्ट, सबसे जो नीचे वाली वैल्यू वो हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी आ रही है, तो भी आपको यही फॉर्मूला अप्लाई करनी है। आइए हम देखते हैं किस तरीके से हमको पता चलेगा कब कौन सी वैल्यू अप्लाई करनी है। क्वेश्चन क्या दिया है, the distribution of the ages of the 48 person in an old age home is given below. 48 लोग हैं ओल्ड एज होम में रहते हैं, उनके डिटेल्स दी हुई है। Which formula would you appropriate to find the mode, कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और क्यों। Find the modal age of the person of the old age home. अभी हमको मॉडल एज फाइंड करनी है, जो ओल्ड एज होम में लोग रहते हैं उनकी मॉडल एज हमको फाइंड करके देनी है। अभी डेटा क्या दिया है, 50 से 60, जिनकी एज 50 से 60 ऐसे कितने लोग हैं, 6। जिनकी एज 60 से 65 ऐसे कितने लोग हैं, 10। जिनकी एज 65 से 70 ऐसे कितने लोग हैं, 19। जिनकी एज 70 से 85 है ऐसे कितने लोग हैं, 9। जिनकी एज 85 से 100 के बीच में ऐसे कितने लोग हैं, 7। अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे क्लास लेंथ कितना दिया है, टेन का। यहाँ पे क्लास लेंथ कितना दिया है, फाइव का। यहाँ पे क्लास लेंथ कितना दिया है, फाइव का। यहाँ पे क्लास लेंथ कितना है, फाइव का। यहाँ पे क्लास लेंथ कितना है, फिफ्टीन का। तो जो क्लास लेंथ है वो क्या है, अनइक्वल है। तो जब अनइक्वल क्लास लेंथ आता है तो हमको कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करनी होती है, एम्पेरिकल फार्मूला अप्लाई करनी होती है। उस वक्त हमको कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करनी होती है, एम्पेरिकल फार्मूला। तो एम्पेरिकल फार्मूला के लिए कि हम, हमको दो वैल्यू की ज़रूरत है, मीन एंड मीडियन। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, मीन, बराबर। तो जो हमको क्लास दिया था हमने क्लास लिख लिया, फ्रिक्वेंसी दी थी हमने फ्रिक्वेंसी लिख ली, क्लास में से हमने क्या निकाल दिया, एक्स आई यानी मिड वैल्यू। क्लास में से हमने क्या निकाल लिया, मिड वैल्यू। मिड वैल्यू कैसे निकालते हैं आपको पता ही है, fifty plus sixty divide by two यानी hundred and ten divide by two कितना आया, फिफ्टी फाइव। इस तरीके से हमने क्या निकाल दी, एक्स आई निकाल दी। देन आफ्टर क्या किया हमने, एफ एक्स निकाला। मीन की मीन के लिए हमको क्या चाहिए होता है, एफ एक्स चाहिए होता है। तो हमने एफ एक्स निकाला। एफ एक्स कैसे निकलेगा, F into X, six into fifty five is three thirty, ten into sixty two point five is six twenty five, nineteen into sixty seven point five is one two eight two point five, nine into seventy seven point five six ninety seven point five, four into ninety two point five three seventy. इस तरीके से मैं इसका एफ एक्स का टोटल करूंगा तो क्या आएगा, थ्री थ्री जीरो फाइव। अभी हमने क्या किया, मीन निकाला। तो मीन के लिए क्या होगा, sigma F X upon N. तो एफ एक्स क्या निकला, three three zero five upon N, यानी फोर्टी एट से डिवाइड किया तो आंसर आया sixty eight point eight five. अभी हम क्या निकालेंगे, नेक्स्ट स्टेप हमको क्या चाहिए, मीडियन चाहिए। हमको क्या फाइंड करना है, मीडियन। तो मीडियन के लिए क्या होता है, पहले मीडियन क्लास निकालना होता है। मीडियन क्लास के लिए एन अपॉन टू यानी फोर्टी एट अपॉन टू कितना आया, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर कहाँ आएगा, थर्टी फाइव के अंदर। सी एफ के अंदर देखेंगे ट्वेंटी फोर किसके अंदर कवर हो रहा है, थर्टी फाइव के अंदर। थर्टी फाइव के सामने जो क्लास है कौन सा है, सिक्सटी फाइव से सेवेंटी, यानी मेरा मीडियन क्लास क्या आया, सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी। उसके अंदर जो एल है यानी लोअर लिमिट वो आया मेरा सिक्सटी फाइव। मीडियन क्लास के सामने जो मेरी फ्रिक्वेंसी है वो कौन सी है, नाइनटीन। उसके ऊपर वाला सी एफ कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी कितना है, सिक्सटीन। एंड जो मीडियन क्लास है उसमें डिफरेंस कितना है, क्लास लेंथ कितनी है, फाइव। तो हमको ये वैल्यूज मिल गई, एल यानी क्या है सिक्सटी फाइव, एफ जो है नाइनटीन, सी एफ जो है सिक्सटीन एंड सी जो इनकी क्लास लेंथ है वो है फाइव। अभी हमको मीडियन क्लास की वैल्यूज मिल गई। अभी हम क्या करेंगे, सिंपली फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, मीडियन फाइंड करेंगे। तो मीडियन की फॉर्मूला क्या होती है, L plus N upon two minus C F upon F into C. तो एल की जगह एल की value sixty five, N upon two कितना आया ट्वेंटी फोर, माइनस सी एफ कितना है सिक्सटीन अपॉन नाइनटीन इंटू फाइव। तो ट्वेंटी फोर माइनस सिक्सटीन क्या हुआ, एटीन। एटीन को जब हम नाइन से नाइनटीन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा zero point four two one multiply जब दोनों वैल्यूज मल्टीप्लाई होंगी तो क्या होगा, 2.105। 2.105 के फाइव के अंदर हम 65 को ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 67.105। अभी थर्ड डिजिट पे प्लेस पे क्या है, 5। तो जब थर्ड डिजिट पे हमको टू डिजिट्स में कन्वर्ट करना तो थर्ड डिजिट पे 5 वैल्यू होती है, तो उसके आगे वाले वैल्यू में हम क्या कर देते हैं, 1 प्लस फाइव या फाइव से बड़ी वैल्यू होगी तो सेकंड डिजिट में 1 प्लस हो जाता है। अगर 5 के नीचे वैल्यू यानी 4 तक वैल्यू होती है तो सेकंड डिजिट सेम का सेम रहता है, कुछ चेंजेस नहीं होते हैं। तो यहाँ पे थर्ड डिजिट पे क्या है, 5, तो यहाँ पे 1 ऐड हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो हमारा मीडियन निकला 67.11। हम क्या फाइंड करेंगे, मोड। तो मोड के लिए हमको क्या चाहिए, मीन एंड मीडियन। तो मीन हमारा निकला 68.85 एंड मीडियन निकला हमारा 67.11। मोड की फॉर्मूला क्या है, mode equal to 3 median minus two x bar, यानी three m minus two x bar. अभी 3 एम की जगह एम की वैल्यू रखी, माइनस टू एक्स बार की जगह एक्स बार की वैल्यू रखी, मल्टीप्लाई किया, यानी क्या आया 201.33, और जो यहाँ पे मल्टीप्लाई किया तो वैल्यू आई 137.7, सॉल्व किया तो 63.63, ये हमारी फाइनल वैल्यू ही मोड की। इस तरीके से हमको जब हमको क्लास दिया हुआ है, अनइक्वल क्लास लेंथ है, ओपन एंडेड क्लास है, तो हमको ये फॉर्मूला अप्लाई करनी है। इसकी फॉर्मूला की हेल्प से हमको मोड निकालना है। एक और एग्जांपल देखते हैं, क्या है question number 4, comment and the mode for the following data showing the time taken in the seconds for the 8 competitors in running race. अभी 8 रेसर्स हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उनके ऊपर हमको कमेंट पास करनी है, कमेंट देनी है कि क्या किस तरीके से उन्होंने रेस पास की है और उसका मोड हमको निकालना है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे डेटा देखें हम, एक्सआई दी हुई है, तो एक्सआई के अंदर जो भी ऑब्जर्वेशन है, कोई भी ऑब्जर्वेशन रिपीटेड नहीं है, यानी किसी भी रेसर ने सेम टाइम टाइम नहीं लिया, सब रेसर्स के टाइम्स क्या है, अलग अलग है। तो यहाँ पे भी कौन सी फॉर्मूला अप्लाई होगी, एम्पेरिकल फार्मूला ही अप्लाई होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऑब्जर्वेशन अभी तक जो भी ऑब्जर्वेशन दी हुई, डेटा दिया हुआ है, कोई भी ऑब्जर्वेशन, सिंगल ऑब्जर्वेशन भी रिपीटेड नहीं है। यानी यहाँ पे भी हमको कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करनी है, एम्पेरिकल फार्मूला अप्लाई करनी है। तो एम्पेरिकल फार्मूला के लिए हमारे पास क्या कितने स्टेप्स होते हैं, 3 स्टेप्स। सबसे पहले क्या फाइंड करना होता है, mean, then median, then after क्या फाइंड होता है, मोड। तो मीन, मीन की फॉर्मूला क्या होती है, सिग्मा एक्स अपॉन एन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको सिर्फ एक्स ही दिया हुआ है, तो इसके लिए सब क्या करेंगे, सब ऑब्जर्वेशंस को प्लस करेंगे और उसको एन से डिवाइड करेंगे। तो सब ऑब्जर्वेशन को हमने क्या कर दिया, प्लस कर दिया और उसको एन से डिवाइड किया, तो आंसर आया 229.8 अपॉन 8, यानी मीन जो हमारा निकला वो क्या निकला, 28.73। मीन क्या निकला हमारा, 28.73।
इस तरीके से ही जब हमने मीडियन मीडियन निकाला तो मीडियन के अंदर क्या किया हमने, सबसे पहले मीडियन की मेथड क्या होती है कि जो भी ऑब्जर्वेशन है हमको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो सब ऑब्जर्वेशंस को मैंने क्या किया, असेंडिंग ऑर्डर में जब मैंने लिखा तो क्या आया, n plus one upon two. कितने ऑब्जर्वेशन थे हमारे, एट ऑब्जर्वेशन थे। तो eight observe eight plus one upon two यानी क्या आया, nine upon two. Nine upon two का मतलब क्या हुआ, फोर पॉइंट फिफ्थ ऑब्जर्वेशन, यानी fourth observation plus fifth observation divide by two. Four point five कैसे आता है, four plus five divide by two. तो यहाँ पे जो मेरी फोर्थ ऑब्जर्वेशन थी, कौन सी थी fourth observation, one two three and four. Four observation क्या थी, twenty eight point six, and fifth observation मेरी क्या थी, ट्वेंटी नाइन पॉइंट ज़ीरो। दोनों को मैंने क्या किया, प्लस किया और उसके बाद क्या किया, उसको टू से डिवाइड किया, यानी फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स को मैंने किससे डिवाइड किया, टू से डिवाइड किया, तो आंसर आया मेरा twenty eight point eight. Then after क्या किया, यही जो वैल्यूज थी उसको मैंने क्या किया, एम्पेरिकल फार्मूला में वैल्यू पुट की। एम्पेरिकल फार्मूला में जब वैल्यू मैंने पुट की तो क्या हुआ, क्या फॉर्मूला है, three m minus two x bar, यानी थ्री एम की जगह मैंने एम की वैल्यू पुट की, एक्स बार की जगह मैंने एक्स बार की वैल्यू पुट की, इनको मैंने सॉल्व किया, यानी थ्री को मैंने ट्वेंटी एट पॉइंट एट से मल्टीप्लाई किया तो क्या है एटी सिक्स पॉइंट फोर, टू को मैंने ट्वेंटी एट पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई किया तो क्या है फिफ्टी सेवन पॉइंट फोर सिक्स। तो इस तरीके से मेरा जो मोड निकला वो क्या निकला, ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन फोर। तो इस तरीके से एम्पेरिकल फॉर्मूला से हमको क्या करना है, मोड फाइंड करना है। तो आज के दिन में ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यू सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए जो यहाँ पे रिमेनिंग सम्स हैं, जो एक्सरसाइज के रिमेनिंग सम्स हैं, आप कंप्लीट कर लीजिए।